नमो नमो विद्यातियों हम पढ़ रहे हैं बीए पार्ट फश्ट में महाकवी कारिदास प्रणीत रगवन सम् महाकाब्य का प्रथम सर्ग देखिए रगवन सम् महाकाब्य महाकवी कारिदास का महत्मून महाकाब्य है और इसमें देखिए अब हम पढ़ रहे हैं जो राजा दिलीप हैं वे आस्रम में पहुँच चुके हैं और उसके बाद क्या है उससे पहले का इसमें थोड़ा सा बनन किया गया है कि काप्य अभिख्या तयोर आसीत ब्रजतोह सुद्ध वे सयोह हिम बेनिर्मुक्त योर योगे चित्रा चंद्रमसुरिव देखिए क्या कहते हैं जो कभी कालिदास क्या कहते है कि कापी कापी का क्या तात्पर होता है विद्यारतियो कोई भी कोई भी का तात्पर क्या है जिसका बर्नन नहीं किया जा सकता है अभिक्या कहते हैं उसकी चमक के विसे में उसकी सुंदर के विसे में तो क्या कहते हैं काप्य अभिक्या की कापी की कोई भी जिसका बर्णन नहीं किया जा सकता है ऐसी अभिक्या उनका जो सुंदर था तयोहा उन दोनों का आसीत था कि उन दोनों का अर्थात वह जो राजा दिलिप है और उनकी जो रानी है कौन सी रानी है उनकी सुदच्छना तो उन दोनों राजा और रानी का जो सुंदर है वो कैसा था काप पे अभिख्या का ताथ पर क्या होता है कोई भी अभिख्या थी अभिख्या का ताथ पर क्या है सुंदर है और ऐसा सुंदर है जिसका क्या विधियारति ओर बन्हंत नहीं किया जा सकता इसको कहते हैं कापHe तैयोह आसीप ब्रजगतोह सुद्द वैसAJո है कि तैयोह माने उन दोनों के कि नदोनों के राजा और जो राणी है उन दोनों का जो सुंदर था उसका कोई अलोख ही अभिख्या थी उसमें और सुद्ध वेस है होगा क्योंकि वो जो राजा और राणी है वे सुद्ध वेस में गई थे कहाँ पर वे नम्बर वेस में राजा सोरी रिसी बसिष्ट के आस्रम में जो रहे थे शुद्ध वेस में जा रहे थे तो सुद्ध वेस में जाते हुए उन राजा और राणी की जो अभिख्या थी जो सुंदर था वो कुछ आलोग एक ही लग रहा था अर्था तो वह सुंदर ऐसा लग रहा तो तब चित्रा नचत्र में जिस प्रकार से चंद्रमा दिखाई देता है सुन्दर उसी प्रकार से रतपर सबार वेजू राजा और रानी है सुद्ध वेश में जब रिसी बसिष्ट के आस्रम में जा रहे थे तो उनका सुन्दरी भी कैसा था अत्यन्त अलोग एक था जिसका बणन नहीं किया जा सकता है ऐसा था देखिए क्या कहते हैं कि कोहरे से मुक्त हो जाने पर चित्रा वेश दारण किये हुए वह है जो राजा और रानी है उन राजा रानी का भी सुन्दर्य वैसा ही था कैसा जिस प्रकाल का सुन्दर्य चित्रा न च्छत्र में चंद्रमा का होता है देखिए भी त्यामियों अब हम लिखेंगे विसेस क्या लिखेंगे अब देखिए इसमें अगर हम चंद्र देखेंगे तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस गारे पारे देरे चौदे पंद्रे सोले आपको पता है विद्धारती सोले बन का कौन सा होता है अनुश्ट्रुक चंद्र होता है तो आप देखिए नम्मर एक डार्ट क कि इस पद्र में अनुश्ट्रुक चंद्र है उसके बाद दुसरा हिस्ट्राइब आप देखिए इस पद्रे में उपमा अलंकार है और पिर तीसरा रिखेंगे इस पद्रे में बैदर भी रिटी है और चिट के कि व्याजिवा आप व्याकरन तिप्पणी देखिए काप्य विख्या पहला लिखेंगे आप काप्य विख्या तो आप लिखेंगे काप्लस अपी अप्य विख्या और संदी हो जाएगी विख्यारतियों दीर्ग संदी कौन सी संदी है दीर्ग उसके बाद दूसरा अप्यातियों यही है काप्य विख्या इसमें आप लिखेंगे काप्य विख्यारतियों या संदी और पिर देखिए तयूरासीद तयूरासीद आप लिखेंगे तयूरासीद आप लिखेंगे विशर्व संदी और उसकी बाद लिखेंगे विद्यार्थियों निर्मुक्त देखिए तयूरासीद आप लिखेंगे तादो सब्दो पश्ठी बिवक्ति देवचान और फिल लिखेंगे विद्यार्थियों योगे आप लिखेंगे योग सब्दो सत्मी विवक्ति एक बचान पिर योगे विद्यार्थियों आप इसका एक स्क्रीन सॉट ले लें आप लेंगे विद्यार्थियों अब लेंगे विद्यार्थियों अब क्या कहते हैं देखें क्या कहते हैं कि तत तत उस उस भूमी पती है भूमी पती ने राजा ने पत्न्याई पत्नी के लिए दर्षयन दिखाते हुए प्रीय दर्षनह उस प्रीय दर्षन बाले उस राजा ने अपि लंगितम अध्धुनम न बुवदे के अपि लंगितम अध्धुनम न बुवदे قैंप形 मारक को भी पेहचان नहीं पाए बुधोपमहा के जो थो, बुध की उकमावाले थे जो प्रियाधषन थे ऐसे जो राजा दिलीब थे जब रास्ते में होकर गजर रहे थे तो वह अन रास्ते में जो जो इस्थान पढ़ते जा रहे थे तो उन इस्तानों को वह जो राजा दिलीब हैं अपनी पत्री सुदच्छणा को बताते हुए जा रहे थे और बारतालाब करते हुए जा रहे थे उन इस्तानों को बताते हुए जा रहे थे तो जो मारक था कितना लंबा था उस मारक का भी पता नहीं चला बात बात में क्योंकि जब बारतालाब करते हुए मार्ग में चलते हैं तो उस मार्ग का जो समय है उस मार्ग में जितनी दूरी है उस सबका ग्यात में नहीं होता है उसी प्रकार से उस राजा के द्वारा जब प्रत्यकिस्तान को उस रानी के लिए बताया गया तो रास्ता कितना लंबा था उस रास्ते का ज्ञान ही नहीं हुआ तो देखिए क्या कहते हैं कि बुद्ध के समान विद्वान और सुन्दर वह राजा अपनी पत्नी को संपोन बस्तों को दिखलाता हुआ जाता था पत्ह है उसे पार कियے हुए रास्ते का पता नचला क्या बताया देखिए भूमी पत्ति है वुदुध को माह प्रिया दवसर मा ये सब किसके लिए आए हैं राजा के लिए आए है तो क्या उताया है कि तत तत उस उस इस्तान को जिस इस्तान से वह राजा और रानी गुजरते थे तो वह राजा क्या है उस उस इस्तान को उस अपनी पत्नी के लिए बताता चलता था और दिखाता हुआ चलता था तो जिस रास्ते को पार किया था उस रास्ते का ग्यान ही नहीं हुआ कपार हो गया अर्थात उसमें जो ठकान होती जो समय लगा था उस राजा और उसकी पत्री को ग्यान नहीं हुआ देखिए यह जो बिस्रेस हैं विद्यारतियों पहले जो थे वही हैं और आप देखिए पहला देखिए है आप भूमी पती है आप लेकेंगे भूमी पती प्रत्मा विवक्ति एक बचान उसके बादे देखिए पत्नियाई दूसरा है पत्नियाई इसमें लिखेंगे आप पत्नी सब्द है चतुरती विवक्ति एक बचान और उसके बाद तीसरा है दर सेयन दिरस धातु है और सत्री प्रत्य है विद्यार्दियों चौता है बुदोप महा बुदोप फिलास अपोप महा संदी हो जाए उस्ते आते हो गुण संदी और पांचमा है प्रिया दर से नहाँ प्रिया दर से नहाँ प्रिया दर सन्साफ्टर प्रिया दर से नहाँ प्रत्य महां विवक्ति एक बचान एंप ये एक स्क्रीन सोट ले लें लें अ कि भुब लेग्ग देखिए विद्धार दिया दिया अब क्या कहते हैं ये देखिए किसा माने वह है राजा कौन सा राजा जो राजा दिलिक था किसा वह है राजा दुस प्राप यसाहा का तात्परी होता है कि वह इतना प्रसिद्ध था इतना यस प्राप्त था उसे कि जिसके यसको कोई प्राप्त नहीं कर सकता था ऐसा सा माने वह है दुस प्राप यसा जिसके यसको कोई प्राप्त नहीं कर सकता था ऐसा प्रापत आस्रमम प्रापत माने पहुँच गया आस्रमम माने आस्रम में स्रांत बाहनहा स्रांत माने ठक चुके थे जिसके घोड़े ऐसा जिसके घोड़े ठक चुके थे ऐसा जिसके यसको कोई प्राप्त नहीं कर सकाता ऐसा वह राजा अदिलेप रिसी बसिष्ट के आसरम में पहुँच गया सायम कब पहुँचा साम के समय सायमिना कि जो सयमी थे जो सयम में रहते थे ऐसे कि सयमिना कि जो सयम में रहते थे ऐसे तास्यम महार से हा उस महरती के आसरम में पहुँच गया महिसी सकह जिसकी सकी कौन थी उसकी रानी थी जिसके साथ कौन थी उसकी रानी सुदच चना थी ऐसा वह राजा जिसके यसको कोई प्राप्त नहीं कर सकता था ऐसा और जिसके घोडे ठक चुके थे जिसका बाहन ठक चुका था ऐसा वह जो राजा दिलेप है साम के समय उस रिसी बसिष्ट के आस्रम में तोँच गया देखें साम माने वो है राजा दिलिप दुस प्राप यसा जिसके यस को प्राप नहीं किया जा सकता था ऐसा प्रापद पहुच गया आस्रम को श्रांत बाहन हा जिसके बाहन ठक चुके थे जिसके गोड़े ठक चुके थे ऐसा वह जो राजा दिलिप है वह आस्रम में पहुच गया सायम कब पहुचा साम के समय सायम मानिया सायम मेना कि सायम से जो युक्त थे जो सायम ही थे ऐसे उस महारसी बसिष्ट के आसरम में पहुँच गया महासी महिसी सखा और जिसकी सखा कौनती जिसकी मित्र कौनती उसकी रानी ऐसा जो राजा था दुस्यंत वो है अपने राजगुरू कुल गुरू इसी बसिष्ट के आसरम में पहुँच गया देखिए क्या कहते हैं कि राणी के साथ दोलव यसवाला वह है राजा जिसके घोड़े ठक चुके थे संद्या की समय महर सी बसिष्ट के आत्रम में पहुँच गया अब देखिए विद्यार्टियों ये जो इसलूख है जैसे आप देखेंगे ये दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौज़ ज़ारे बारत देखें चोले का मतलब क्या है आप समझते हैं अनुष्टिप चंद है और इसमें विद्यार्टियों अलंकार की अगर हम बात करें त तो अनुप्रास अलंकार है कौन सा अलंकार है अनुप्रास और देखें ब्यात्र टिक्वनी लिखेंगे हम तो पहले लिखेंगे हम सब्सामें लिखेंगे आप अधर सब्सब्द है पुल्लिंग प्रत्मा प्रवक्ति एक बचान फिर देखेंगे प्रापत आत्रमम प्रापत आत्रमम तो आप लिखेंगे प्रापत प्लस आत्रमम और आप लिखेंगे विध्यार्दियो जसत्व हलसंदि और उसके बाद पीसरा हलस्यार्दियो तस्यार्दियो आप लिखेंगे तादो सब्दो पस्थी बिवक्ती एक बचान और इसके बाद चौता दिखेंगे विध्यार्दियो महार सेहार्दियो आप लिखेंगे तादो सब्दो महार सेहार्दियो आप लिखेंगे तादो सब्दो और पर देखेंगे महार सेहर्दियो आप लिखेंगे तादो आप लिखेंगे महार सेहार्दियो आप लिखेंगे महिसी सकहा और आप संदियो देंगे विखेंगे विखेंगे पर ये विखेंगे तादो पर ये विखेंगे तादो आप इसका एक स्क्रीन सोट ले लें पर ये विखेंगे झाल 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 आप देखें विद्यार्टियों यह जो है इस लोग यह वहां की उस आस्रम की स्थिति का बनन है कि आस्रम में कैसी स्थिति है और कैसा लगता था देखें कि बनांतरात उपा रत्तय संवित उस फला आ रही है पूरे माना मदर्स्य अगनी फ्रत्य धातय तपस्विविया देखें बन अंतरात कहते हैं दूसरे बनों से उपा रत्तय लोटे उओं के द्वारा समित कुस फल आ रही है कि समित कुस और फल जो लेकर के आये थे उनके द्वारा पूर्य माना भरा हुआ है अद्रस्य अगनी जो दिखाई ने देती है ऐसी अगनी प्रत्य धातय तपस्विविया प्रत्य धातय ऐसी उस अगनी के द्वारा प्रत्य धातय माने स्वागत किये जाते हुए क्या कहा है देखिए वन अंतरात दूसरे बन से उपा प्रत्य जो लोट के आये थे क्योंकि जो तपस्वी रहते हैं आस्रम में और तपस्वी रहते हैं तो सभी तपस्वी कोई फर लेने के लिए चला जाता है बन से क्या कहते हैं समिधा तो क्या कहते देखिए कि बनांतरात उपावरत्य के दूसरे बनों से जो लोट करके आये थे तपस्वियों के लिया आया है समिध कहते हैं समिधा जो यक्य के लिए लगणियां होती है उनको समिधा होती है कुछ कुछ कहते हैं इधन और फल आह रही है जो फल लेकर आये थे उनके द्वारा तरतिया वह बचार विद्यार दिया दियो पूर्य मानम भरा हुआ है तपस्विया उन तपस्वियों के द्वारा भरा हुआ है क्या भरा हुआ विद्यारतियो वह है आश्रम और अद्रस अगनी प्रत्योधातया के अद्रस अगनी जो दिखाई नहीं देती है एसी अगनी के द्वारा प्रत्युधातय जिनका फागत किया गया है ऐसे उन रिसीयों के द्वारा वह आश्रम भरा वह एपरा हुआ है उस आश्रम की यथा इस्तिति का बनन कर रहा है कभी कालिदास क्या है वो क्या कहते हैं कभी कालिधास के जो रिसी मुनी जो तपस्वी दूसरे बनों में समिदाएं और फ़र ले करके जो आते थे ऐसे तपस्वी तवारा वए बन भरा हुआ है और उस आस्रम को देख करके ऐसा लगता है जैसे वे तपस्वी दूसरे बनों से फ़ल समिदाएं और कुछ ले करके आते हैं तो उनका स्वागत अधरस से रूप से अगनी करती है और ऐसा रगता है कि ऐसे उन तपस्वी दौरा वह जो आस्रम है वह भरा हुआ है किन तपस्वी दौरा क्योंकि साम के समय जो दिन में त मिदाएं लेने के लिए और कुसाएं लेने के लिए जो जाते हैं वे साम को लोटकर के आस्रम में आ जाते हैं तो वह आस्रम क्या उन से भरा हुआ है और ऐसा रगता है कि अधरस से रूप से जो अगनी है वह उनके आने का स्वागत करती है क्योंकि साम के समय आस्रम में अगनी सागत करते हैं और वह आसरम उन रिसीं तपस्यों के द्वारा भरा हुआ हैं जो साम के समय लोटकर के आसरम में आ गये हैं क्या कहते हैं कभी कालिदास कहते हैं कि दूसरे दूसरे बनों में घूमकर समिधा को सौर फल लिये हुए जब तपस्वी लोटते थे तब तीनों प्रकार की अगनी अद्रस रूप से उनका सागत करते थे ऐसे तपस्यों से उहे आस्रम भरा हुआ है देखे विद्यार्दियो जब आप इसको पढ़ेंगे किहीं देखे इसमें अलंकार है वह बदल जाता है औरनकार है कौनसा अलंकार बि ensuring vac day हो औछ में वुटरी पैप पैप भुद्ध चेलंकार है जारती हो और देखे प्रत्युद्धात इस तपस्य भिया देखें पहला लिख लेंगे हम तपस्य भिया आप लिख लेंगे तिर्थिया विवक्ति बहुबचान और उसके बाद देखें आप लिखेंगे दूसरा प्रत्युद्धात इहा तपस्य भिया जो ध्यात कही है प्लस तपस्य भी भी है और फिर इसमें हो जाएगे जाएगे हो बिसर्थ संदी इसके बाद तीसरा है पनान तराव आपने देखेंगे बाना प्लस अंतर और आपने देखेंगे दीर के संदी फिर देखेंगे बनान तराथ उपाब्रत्य तो आपने केंगे बनान तराथ प्लस अंतर आपने देखेंगे और आप लिगतेंगे विद्ध्यारति हो जसत्व हलसंदी चालिगतेंगे विद्ध्यारति हो जसत्व हलसंदी फेव इस दिहारति हो आप जिसका एक स्क्रिन सोट ले ले झाल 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 के द्वारा आपत्याई है एव संतान के समान नीवार भाग दियो की तया मिरगईया के नीवार के भाग के द्वारा जो बड़े हुए थे ऐसे उन मिरगों के द्वारा वहाँ पर क्या था जब राजा और रानी उस आस्रम में पहुँच गए तो उन्होंने क्या देखा के वहाँ पर म्रग बैठे थे और म्रग कहां बैठे थे जो आस्रम में कुटिया होती है उन कुटियाओं के द्वार पर बैठे हुए थे गेट पर बैठे हुए थे और उसको रूप करके ऐसा लग रहा था जैसे वे उनको रूप रहे थे तो वे जो म्रग हैं बे कुटिया के दौर पर आकर की बैट देते और वे कैसे म्रग थे जिनको रिसियों की पत्नियों ने नीवार के अन खिला खिला करके बढ़ा किया था तो बे म्रग क्या है उन कुटियाओं की दौर पर बैटे हुए थे और ऐसे उन म्रगों से वह जो आसर में वह भरा हुआ थे क्या कहते हैं कभी कालिदास के वहां पर उन्होंने क्या देखा आकिन रिसि पत्नी नाम उटज दौर रोदी विया क्या आकिन माने भरा हुआ था ब्याप्त था रिसि पत्नी नाम रिसियों की जो पत्नी होती है उनके दौरा कुटज दौर रोदी विया और कुटिया के दौर को जो रोकने वाले थे उनके दौरा किनके दौरा म्रगया म्रगों के दौरा अपत्य के यह जो संतान के समानते ऐसे उन म्रगों के द्वारा नीवार भाग देयो चिताईय के जो नीवार के अनके द्वारा जनको पाल पूस करके बड़ा किया आ गया था जो रिसियों की पत्नी के संतान के समानते ऐसे उन म्रगों के द्वारा वो है जो आस्रमें वो ब्य आप ततार था तो उसमें ऐसे अनिक म्रगते जो कुटियाओं के द्वार पर बैठे हुए थी देखिए क्या कहते हैं कि पत्तों की कुटिया द्वार रोग करके मुनि पत्तियों की संतान की तरह नीवार का भाग पाने वाले म्रगों से वह आस्रम भरा हुआ था अतार उस आत्रम में अनिक म्रगते जिनसे वह गया आत्रम बराभवा था वहां अनिक म्रगते और जो कुटियाओं के द्वारों पर बैठे हुए थी देखिए अब इसमें विद्विद्वार की हो अब और अब अलंकार है एक दो तीन चार पांट शे साथ आट जो अधास ग्यारे बारे तेरे चौदे पंद्र सोले तो ने कंसरा अनुस्टूक्षन दे और देखिए अगर आप द्याकर टिपड़ी लिखें तो ब्याकर टिक्षिए में आप नहला लिख लेंगे म्रगया आप लिखेंगे म्रग सब्दों तुर्टिया विवक्ति बहुबच्चान फिर देखिए दूसरा है अपत कहीं देखो तो अपत्य है प्लस एव और संद्धी हो जाएगे में त्यार्टियों पिसार्ग आप दितेएंगे पिसार्ग संद्धी फिर देखिए पत्नी नाम आप देखेंगे पत्नी सब्द है सास्थी विवक्ति बावु पत्राण और फिर देखिए भाग धेयो चित्या आप देखेंगे भाग धेयो प्लस ओचे त्यार्टिया और संद्धी हो जाएगे में त्यार्टियों गुण संद्धी आप देखेंगे पांच माएं आप गीनम आपसर किरी धातु अप्रते प्री विद्ध्यार्तियों आप इसका एक स्क्रीन सॉट ने लें प्री विद्ध्यार्तियों आपने इस विद्ध्यार्तियों को देखने के लिए बहुत समय निकाला उसके लिए धन्यवाद आप जब भी पढ़ते हैं तो आप इनको अपने उत्तर पुस्तिका में लिखते चलें और जो मैं पुस्तिक पढ़ा रहा हूँ वे बाजार से पुस्तिक खरीद लें जिससे क्या है आपका पाठे करम सिलेवा साथ साथ पूरा होता चले देखिए आज के इस लेक्टर में इतना ही धन्यवाद झाल